Hello friends, welcome back to once again. मैं राजकमल मिश्रा एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं state speed test number zero four में। प्यारे बच्चों, आज इस पे स्टेट स्पीड टेस्ट 04 के 25 क्वेश्चन हमारे पास में है। प्रत्येक क्वेश्चन के चार ऑप्शन है, एक ऑप्शन सही है, तीन ऑप्शन गलत है। तो आइए हम देखते हैं क्या सही आंसर होगा, क्या गलत आंसर होगा। और सबसे पहले हम चर्चा करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की। तो आज का जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है वो आप सबके सम्मुख है। हमारा पहला प्रश्न क्या कहता है? हमारा पहला प्रश्न कहता है, how many handicraft product of Uttar Pradesh has got a geographical identification tag. Uttar Pradesh के कितने हस्तशिल्प उत्पादों को भौगोलिक संकेत टैग मिला है? क्या कहता है? कहता है उत्तर प्रदेश के कितने उत्पादों को भौगोलिक आ, कितने हस्तशिल्प उत्पादों को भौगोलिक टैग जो है, सांकेतिक टैग मिला हुआ है। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, पाँच छः सात आठ। क्या है? तो मित्रों फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है वो सात होगा, माने सात। सो आइए अब इसका हम लोग थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देखें क्या है। देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें, हम बात करके आपको ये बता रहे हैं, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक प्रचलित, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक प्रचलित उद्योग, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जो प्रचलित उद्योग है वो हस्तशिल्प उद्योग है। वो क्या है? हस्तशिल्प उद्योग है। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जो प्रचलित उद्योग है वो हस्तशिल्प उद्योग है बच्चे, एक पॉइंट। अब हस्तशिल्प उद्योग की अगर हम बात करते हैं तो हस्तशिल्प उद्योग उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के सात प्रमुख, सात प्रमुख भौगोलिक, भौगोलिक संकेत, संकेत का टैग, टैग प्राप्त, प्राप्त है। तो सात प्रमुख जो हैं, हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा? सात। सो, अगर हम बात करें जीआई टैग, जीआई टैग के अनुसार उत्तर प्रदेश के कुल प्रमुख सात वस्तुओं को भौगोलिक सांकेतिक टैग दिया गया है। सो, इसका जो करेक्ट आंसर था मित्रों वो क्या था? Option number C is the correct answer. अब आज के सेशन का जो सबसे पहला क्वेश्चन है, सॉरी सेकंड क्वेश्चन है, वो आपके सामने है। In which district has the Chief Minister Yogi Adityanath inaugurate the largest beverage plant of the South West Asia? मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने किस जिले में दक्षिण पश्चिम एशिया के सबसे बड़े पेय संयंत्र का उद्घाटन किया है? तो मित्रों आइए जानें।
श्री योगी आदित्यनाथ जी, श्री योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश सरकार, मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश सरकार ने अमेठी जिले में सबसे बड़े पेयजल पेयजल संयंत्र का उद्घाटन किया है, उद्घाटन किया है। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो अमेठी है। मित्रों एक बात मैं और बताना चाहूँगा, अमेठी का वर्तमान में जो आ, मतलब परिवर्तित नाम है छत्रपति साहू जी महाराज, छत्रपति साहू जी महाराज नगर है। और यूपी आरटीओ के हिसाब से अगर मैं बात करूं सो यूपी आरटीओ नंबर 36 लगता है यहाँ पे। ओके मित्रों, उम्मीद है आपको ये हिस्सा समझ में आया होगा। सो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी, माने अमेठी। आइए देखें अमेठी ही क्या है बच्चे, इसका करेक्ट आंसर है। अमेठी क्या है, इसका करेक्ट आंसर है। मुझे उम्मीद है आपको दो क्वेश्चन जो हैं ये दोनों क्वेश्चन बेहतरीन तरीके से समझ में आए होंगे, दोनों क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हुए हैं। अब हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। बच्चों हमारा जो अगला प्रश्न है वो क्या कहता है? हमारा जो अगला प्रश्न कहता है The Uttar Pradesh government has decided to establish the how many new village organization team under the Rural Livelihood Mission. Uttar Pradesh सरकार ने ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत कितनी नई ग्राम संगठन टीमें गठित करने का निर्णय लिया है? देखिए तो बहुत बड़ा एक स्कीम है उत्तर प्रदेश सरकार का, ग्रामीण आजीविका मिशन। मतलब ग्रामीण को, जो ग्रामीण में गांव में निवास करने वाले लोग हैं, ऐसे ऐसा ऐसा क्षेत्र जहां के 60% से ऐसे अधिक आबादी प्राथमिक कार्यों में लगी हो, उसे हम गांव कहते हैं। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत कुल उत्तर प्रदेश के लगभग 2300 गांवों को गठित करने की बात कही गई है। तो मित्रों इसमें जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा 2300 गांव। क्या हो जाएगा? 2300 गांव। याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश ग्रामीण आजीविका आजीविका मिशन में मिशन में 2300 ग्राम को गठन करने का करने का कार्य किया गया है, गठन करने का कार्य किया गया है। सो करेक्ट आंसर क्या है इसका? इसका करेक्ट आंसर जो है बच्चे वो क्या है? तेईस सौ है। बिल्कुल सही आंसर तेईस सौ है। नेक्स्ट बात कर, बात करते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन कहता है recently which state government has been announced to the bring of the right to transfer the property of the rural areas act 2023। हाल ही में किस राज्य सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में संपत्ति के हस्तांतरण का अधिकार अधिनियम 2023 लाने की घोषणा की है? सो मित्रों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हमारा उत्तर प्रदेश सरकार है, यूपी सरकार है। क्या करेक्ट आंसर इसका? यूपी सरकार। आइए इसको हम थोड़ा सा समझते हैं, ये होता क्या है या इसे क्या कहते हैं हम लोग, समझिए। कह रहा है हाल ही में किस राज्य सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में, रूरल एरियाज में संपत्ति को हस्तांतरण करने के लिए करने का एक अधिकार अधिनियम पत्र बनाया है 2023। क्या है? उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ग्रामीण, ग्रामीण संपत्तियों को, संपत्तियों को हस्तांतरण करने का अधिनियम 2023 पारित किया है, पारित किया है। सो इसका जो करेक्ट आंसर है बच्चे वो क्या है? उत्तर प्रदेश, यूपी सरकार ने इसको पारित किया है। सो इसका जो करेक्ट आंसर था वो क्या था? C, Uttar Pradesh correct answer. अब <clears throat> बच्चों हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? Which state of India in the country first women commando battalion being prepared? देश की पहली महिला कमांडो बटालियन भारत के किस राज्य में तैयार की जा रही है? मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश या राजस्थान? क्या है इसका करेक्ट आंसर? तो मित्रों इसका जो करेक्ट आंसर है, चूंकि हम लोग यूपी जी के पढ़ रहे हैं और यूपी के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो स्वाभाविक है यूपी जी के के पार्ट से यूपी का ही हिस्सा आपको मिलेगा, तो उत्तर प्रदेश में याद रखेंगे। आइए अगर हम बात करते हैं, जैसे अभी आप लोगों ने देखा कि उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में, लखनऊ में 15 जनवरी को पंद्रह जनवरी को थल सेना थल सेना थल सेना दिवस पर परेड हुई थी, परेड हुई थी। एक पॉइंट। अच्छा, दूसरा पॉइंट, उत्तर प्रदेश में पहली महिला कमांडो की टीम, कमांडो बटालियन तैयार की जा रही है। तो कमांडो की टीम तैयार कहाँ की जा रही है? यूपी सरकार के, मतलब यूपी में तैयार हो रही है महिला कमांडो बटालियन। क्या है? महिला। अच्छा, इसी तरीके से बेटा अगर हम बात करें यूपी में, अभी उत्तर प्रदेश में हमारे अगर कहा जाए तो पीएसी की बटालियन भी तैयार की गई है। किसकी? पीएसी की बटालियन भी तैयार की गई है, जिसमें पब्लिक आर्म कांस्टेबुलरी के अंतर्गत महिला पीएसी की भी कंपनी होगी और वो जो है जाकर किसी भी क्षेत्र में इमरजेंसी कंडीशन में किसी दंगा बवाल या राइट्स वगैरह में उनका काफ़ी अच्छा सहयोग होगा महिलाओं का भी। तो महिला पीएसी भी हमारे यहाँ तैनात हो रही है, उनकी बल या उनकी सुरक्षा की व्यवस्था को भी अच्छे से बताया जा रहा है। अगला प्रश्न है, which of which state government has decided to install automatic external defibrillator machine is all the government buildings and malls? किस राज्य सरकार ने सभी सरकारी भवनों मॉलों में स्वचालित बाहरी डिफिब्रिलेटर डिफिब्रिलेटर मशीनों को स्थापित करने का निर्णय लिया है? आपके सामने ऑप्शन दिख रहे हैं, राजस्थान है, गुजरात है, उत्तर प्रदेश है या हिमाचल प्रदेश है। तो मित्रों इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या है? उत्तर प्रदेश है। अभी यूपी गवर्नमेंट ने क्या किया है? यूपी गवर्नमेंट ने officials officials building and and लगभग सभी मॉल्स में सभी मॉल्स में क्या किया है? सभी मॉल्स की बात करें तो automated automated external डिफी डिफिब्रिलेटर।
मशीन मशीन लगाने की बात कही है, मशीन लगाने की बात आ, कही है। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो यही है। उम्मीद है आपको ये वाला हिस्सा अच्छे से समझ में आ रहा होगा, क्लियर है। अगला क्वेश्चन है कि Jatayu conservation and the breeding centre has been the inaugurate in which state of India? Bharat के किस राज्य में जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र का उद्घाटन किया गया है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार या छत्तीसगढ़? तो बच्चे अगर मैं कहूं तो इसका जो है सही आंसर जो है वो क्या है? उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में एक पूर्वांचल क्षेत्र का जो जिला है, ठीक है, यहाँ वहाँ पे ये कार्य किया जा रहा है। अगर मैं कहूँ ये उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल क्षेत्र में जटायु संरक्षण एवं प्रजनन प्रजनन केंद्र का उद्घाटन किया गया है, किया गया है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो ये हो जाएगा। मुझे उम्मीद है आपका सही है। सो सही आंसर क्या है? बी वाला। उत्तर प्रदेश का जो बी आंसर है वो बिल्कुल सही है। ठीक है, अब हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। हमारा अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है who is the rural development minister of the Uttar Pradesh? Uttar Pradesh के ग्रामीण विकास मंत्री। बेटा अगर ग्रामीण विकास मंत्री की बात करें तो माननीय श्री उप मुख्यमंत्री श्री केशव प्रसाद मौर्य जी हैं इसके। ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर है बेटा वो क्या है? केशव प्रसाद मौर्य। केशव प्रसाद मौर्य जी जो है इसमें करेक्ट आंसर है। आइए देखें, उत्तर प्रदेश ग्रामीण विकास मंत्री, ग्रामीण विकास मंत्री या अगर लिखा जाए ग्राम विकास मंत्रालय, ये जो मंत्री हैं इसके वो हैं श्री केशव प्रसाद मौर्य जी।
केशव प्रसाद मौर्य जी उप मुख्यमंत्री हैं। जैसे श्री योगी आदित्यनाथ जी, ये उत्तर प्रदेश के श्री योगी जी मुख्यमंत्री हैं। ये स्वतंत्र देव सिंह जी पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय दिया गया है इन्हें। ये धर्मपाल सिंह जी अगर कहें वन मंत्रालय का क्षेत्र है ये। तो इस तरीके से अलग अलग क्षेत्रों को, जैसे अगर बात कहें हम श्री ब्रजेश पाठक जी कानून और कानून क्षेत्र के मंत्री या स्वास्थ्य क्षेत्र के मंत्री बनाए गए हैं इस समय। अगली बात करते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which district of Uttar Pradesh has secured the first position of the games in India women judo league? Games India महिला गेम्स इंडिया महिला जूडो लीग 2023 में उत्तर प्रदेश के किस जिले ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? उत्तर प्रदेश के किस जिले ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? 2023 की बात की जा रही है। आपके सामने चार ऑप्शन दिख रहे हैं, मेरठ, लखनऊ, बनारस एंड कानपुर। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है लखनऊ। क्या है करेक्ट आंसर? लखनऊ। अगर हम बात करते हैं गेम्स इंडिया जूडो महिला जूडो, गेम्स इंडिया महिला जूडो 2023 में जो स्थान प्राप्त करने वाला है वो है लखनऊ सिटी। लखनऊ सिटी है हमारे उत्तर प्रदेश में। सो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Lucknow city. Lucknow is the correct answer. Okay, your next is which state has recently became the fourth largest startup ecosystem in country? हाल ही में कौन सा राज्य का चौथा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम बन गया है? वैसे आपको बता दें, स्टार्टअप इकोसिस्टम के अंतर्गत वो प्रदेश आते हैं जहां पे अधिक से अधिक जो है बिजनेस या इन्वेस्टमेंट होता है। तो ऐसे में फर्स्ट महाराष्ट्र है, लेकिन फोर्थ नंबर पे हम उत्तर प्रदेश के लोग हैं इसमें। सो करेक्ट आंसर क्या है हमारा? बी है, बी है करेक्ट आंसर बच्चे, उत्तर प्रदेश। देखिए अगर हम बात करते हैं फोर्थ इको स्टार्टअप सिस्टम UP became as a fourth position position in India, जबकि महाराष्ट्र जो है क्या है इस पे, महाराष्ट्र फर्स्ट नंबर पे है बच्चे। यूपी क्या है, फोर्थ नंबर पे है यूपी, ठीक है। सो उम्मीद है आपको समझ में आ रहा है। करेक्ट आंसर क्या है, B is the correct answer. अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in which of the following place the wood carving done in Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के किस जिले, किस जिले में लकड़ी की नक्काशी की जाती है? लकड़ी पर नक्काशी, बेटा जब भी, भी लकड़ी पे नक्काशी आती है तो हमेशा आ, उत्तर प्रदेश का जो अगर मैं कहूँ सबसे पश्चिम क्षेत्र का हिस्सा है, पश्चिम जिला कह सकते हो, सहारनपुर, सहारनपुर में मिलता है। याद रखें बच्चे, सहारनपुर में लकड़ी पर, लकड़ी पर नक्काशी का कार्य होता है, कार्य होता है। एक पॉइंट, एक पॉइंट याद रखें। अच्छा बच्चों, ऐसे जुड़े हुए मैं दो तीन पॉइंट आपको और बताता हूँ। कई बार आपसे एग्जाम में पर्टिकुलर किसी शहर के बारे में कुछ उसकी सुविधाओं के बारे में पूछते हैं। जैसे एग्जांपल देखो, जैसे अगर कभी भी आपसे पूछा जाए कि दिया सलाई का काम कहाँ होता है, दिया सलाई, दिया, अगर हम बात करें दिया सलाई, तो दिया सलाई पे जो काम होता है वो कहाँ होता है, बरेली में। अच्छा, लकड़ी का, लकड़ी खेल का सामान, खेल का जो सामान है, लकड़ी बोलें, लकड़ी का सामान या खेल का सामान बोलें तो आप क्या बताएंगे हमेशा, मेरठ, मेरठ बताएंगे, ठीक है। जैसे अगर कहा जाए आ, व्यापारिक केंद्र, व्यापारिक केंद्र का शहर बोला जाए तो कानपुर बोलना है, कानपुर बोलना है। जैसे बेटा अगर मैं कहूँ मान लो चर्म उद्योग, चर्म उद्योग बोलें, चर्म उद्योग या पेठा नगरी बोलें तो आगरा को बोलना है, आगरा को। तो ऐसे कर करके कभी-कभी कुछ ना कुछ शहरों के बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है। सो आप इनको याद रखने का प्रयास करें। इस तरह के जो भी प्रश्न आते हैं आप उनको अगर अच्छा, अच्छा करते हैं तो दैट्स वेरी गुड, बहुत बहुत अच्छी बात है वो, ठीक है। सो फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर था वो क्या था, सहारनपुर। सहारनपुर जो है बिल्कुल सही है। अब देखो यहाँ पे एक और क्वेश्चन आया है, क्वेश्चन है कि where is the national sugar research institute, कहाँ पे राष्ट्रीय शर्करा अनुसंधान केंद्र है? तो राष्ट्रीय शर्करा अनुसंधान केंद्र या नेशनल शुगर रिसर्च इंस्टीट्यूट अगर पूछें तो आपको सही आंसर बताना है कानपुर। क्या आंसर बताना है? कानपुर, याद रखिएगा। अब देखो मैं कुछ आपको अनुसंधान केंद्र बता देता हूँ जिसको आपको याद रखना है। जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ अनुसंधान केंद्र, अनुसंधान केंद्र, ठीक है, और जिले या राज्य, राज्य आपको ऐसे कुछ याद रखना है दिमाग में। जैसे देखो, जैसे सबसे पहले ही आ गया था राष्ट्रीय शर्करा अनुसंधान केंद्र, शर्करा अनुसंधान केंद्र, तो आपने उत्तर बता दिया कानपुर। ऐसे जैसे आ जाए कभी उत्तर प्रदेश गन्ना अनुसंधान केंद्र, तो आपको बता देना है शाहजहांपुर। ऐसे ऐसे करके बता देना बच्चे, याद रखना है, ठीक है। ये ऐसे करके आपको इसको याद रखना है। जैसे जैसे आपसे पूछा जाए, मान लो केंद्रीय, कुछ केंद्रीय नाम भी आते हैं, जैसे केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र, आलू अनुसंधान केंद्र, तो बता देना है शिमला। जैसे आ जाए केंद्रीय तंबाकू, तंबाकू अनुसंधान केंद्र, तो बता देना है राजमुंदरी, राजमुंदरी। जैसे आपसे आ जाए कभी चारागाह, चारागाह अनुसंधान केंद्र, ऐसा करके मान लो अगर आ जाए बच्चे, तो आपको बता देना है क्या, झांसी। जैसे मान लो कभी आ जाए केंद्रीय चावल अनुसंधान केंद्र, चावल अनुसंधान केंद्र, तो आपको बता देना है कटक। कटक कहाँ पड़ता है? उड़ीसा में। झांसी कहाँ है? यूपी में। राजमुंदरी कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। शिमला कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। ये कहाँ है? यूपी में। ये कहाँ है? यूपी में। तो ऐसे भी करके मान लो अगर कभी आए तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे प्यारे बच्चे इसको बता पाएंगे। सो प्यारे बच्चों, इस तरह के बहुत ढेर सारे प्रश्न जो हैं आपसे एग्जाम में कभी-कभी पूछते हैं, कभी-कभी खाली यूपी को ही पूछते हैं, कभी-कभी यूपी से जो है बाहर कभी पूछ लेते हैं। सो अगर कहीं भी पूछा जाए सो उम्मीद आप रखें बच्चे आप बता पाए, ठीक है, आप उसको बता पाएँ। अगला देखो क्या क्वेश्चन कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है in which district of Uttar Pradesh Major Dhyanchand was born. Major Dhyanchand का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ था? तो ये वीर झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का नगर था। इसका जो सही आंसर है झांसी हो जाएगा बच्चे। क्या आंसर हो जाएगा? झांसी। याद रखिएगा, अगर मैं कहूँ, अगर मैं कहूँ हॉकी के जादूगर, जादूगर मेजर ध्यानचंद हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद का दिवस, मेजर ध्यानचंद का दिवस, दिवस अच्छा इनका दिवस जो है खेल, खेल दिवस के रूप में हम लोग इनका दिवस भी मनाते हैं हर साल। और आपको याद होगा बच्चे 29 अगस्त होता है खेल दिवस, खेल दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक है। तो मेजर ध्यानचंद का जो दिवस है, या सॉरी इनका जो जन्म है बच्चे, इनका जो जन्म है, जन्म इनका कहाँ हुआ है? उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र झांसी में इनका जन्म हुआ था बेटा। कहाँ जन्म हुआ था इनका? झांसी में जन्म हुआ था, झांसी में इनका जन्म हुआ था। सो करेक्ट आंसर क्या है? झांसी ही इसका करेक्ट आंसर है। सो झांसी आप सभी अगर करते हैं तो मैं समझता हूँ बिल्कुल क्या है, एकदम सही होगा। झांसी क्या है, बिल्कुल सही आंसर है बच्चे। अगली बात करते हैं हम लोग, नेक्स्ट है the Taj Mahal became UNESCO world heritage site in year. Taj Mahal को यूनेस्को के विश्व राष्ट्र धरोहर में किस वर्ष रखा गया है, किस वर्ष जोड़ा गया है? तो बच्चों ऐसे में जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? 1983। आप ऐसे याद रखिएगा जब भारत पूरे दुनिया में पहली बार वर्ल्ड कप जीता था। देखो क्रिकेट वर्ल्ड कप 1975 में स्टार्ट हुआ था और 1983 में कपिल देव, सुनील गावस्कर, रवि शास्त्री जैसे महान खिलाड़ी थे हमारे भारत देश के, जिनके समय में भारत ने पहली बार वर्ल्ड कप जीता था। सो बच्चे 1983 वाला जो समय है उन्नीस सौ तिरासी में ताज को वर्ल्ड हेरिटेज यूनेस्को में जोड़ा गया है। सो क्या करेक्ट आंसर है कि Taj Mahal became as world heritage heritage UNESCO U UNESCO site UNESCO site in 1983 AD, in 1983 AD. So 1983 AD में ताजमहल को वर्ल्ड हेरिटेज यूनेस्को साइट में क्या कर दिया गया बेटे, जोड़ दिया गया। सो करेक्ट आंसर क्या है? 1983 is the correct answer. 1983 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर है। तो जो भी विद्यार्थी हमारे उन्नीस सौ तिरासी का आंसर किए होंगे उन सभी का आंसर क्या है, बिल्कुल एकदम उचित है, एकदम सही है। ओके, नेक्स्ट है according to twenty twenty eleven, according to twenty eleven census of literacy of Uttar Pradesh, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर क्या है? बेटा वैसे अगर इसकी मैं एक्यूरेट या सही बात कहूँ, एक्यूरेट या सही बात कहूँ तो देखिए उत्तर प्रदेश की साक्षरता, उत्तर प्रदेश की साक्षरता की अगर हम करेक्ट बात करें तो उत्तर प्रदेश की जो साक्षरता है, ठीक है, वो पूरी साक्षरता सड़सठ दशमलव सात आठ परसेंट है। ये जो है इसका करेक्ट आंसर है। अब देखो, अगर अब हम बात करते हैं, जैसे ये तो कुल हो गई बेटा, ये क्या है, ये कुल साक्षरता दर हो गई हमारे यहाँ कुल। अब जिसमें से अगर हम बात करते हैं पुरुष की साक्षरता दर, पुरुष की साक्षरता दर, पुरुष की साक्षरता दर जो है वो कितना है, सतहत्तर परसेंट है। और महिला की जो साक्षरता दर है, महिला की जो साक्षरता दर है उत्तर प्रदेश में वो सत्तावन दशमलव एक छः परसेंट के लगभग है। तो ऐसे में इन दोनों को जोड़ के अगर आप बटे दो कर दो और एवरेज आप निकालोगे तो एवरेज आएगा लगभग सड़सठ दशमलव सात आठ परसेंट। तो ये किसके करीब है नंबर, ये नंबर करीब है सत्तर के आसपास। सो इसमें आप आंसर सत्तर परसेंट ही लगाएंगे बच्चे। क्या लगाएंगे आप, सत्तर परसेंट। तो इसका आंसर क्या लगा देंगे आप, सत्तर परसेंट ही इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। <clears throat> मुझे उम्मीद है मित्रों यहाँ तक की बातें आप सभी को क्लियर है, आप सभी को यहाँ तक की बातें समझ में आई हैं। आइए हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से उत्तर प्रदेश का राज्य में है। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से उत्तर प्रदेश भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है। पहले ये पांचवा राज्य था। जब से आंध्र प्रदेश से तेलंगाना अलग हो गया दो जून 2014 से, तब उत्तर प्रदेश की भूमि थोड़ी सी बड़ी हो गई कंपेयर देन आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। सो अब ये चौथे स्थान पे है बच्चे। किस स्थान पे है ये? चौथे स्थान पे है। आइए एक बार इसको हम समझ लेते हैं, देख लेते हैं। अगर आप यूपी को देखते हो बच्चे तो यूपी कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा, कुछ इस तरह से जो है हमारा उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल दिखता है। उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल है वो कुछ इस तरह से दिखता है। आइए हम समझें। उत्तर प्रदेश में अगर इस तरह से बात करें, मान लो ये पश्चिमी है तो ये पूर्वी हो गया ऐसे, ये अगर उत्तरी है ये दक्षिणी हो गया ऐसे, ये लंबाई 650 किलोमीटर है तो ये लंबाई 240 किलोमीटर है। इस तरह से आप देख पा रहे हैं, ऐसे करके ऐसे।
अब उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल दो सौ तिरालीस दो सौ छियासी किलोमीटर स्क्वायर है। कुछ जगहों पर इसका आंकड़ा दो सौ तिरालीस नौ सौ अट्ठाईस किलोमीटर भी दिया रहता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, गूगल यही बताता है वास्तविक, जबकि ये वाली वैल्यू दिखती है। अब उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से पोजीशन है वो चौथी पोजीशन है बच्चे, वो क्या है, वो चौथी पोजीशन है। So fourth position is a correct answer. इसका जो आंसर हो जाएगा फोर्थ हो जाएगा। बिल्कुल जो फोर्थ वाला है वो बिल्कुल क्या है बच्चे, इसका सही आंसर है। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से इसका कौन सा स्थान हो गया, चौथा स्थान हो गया, माने फोर्थ पोजीशन हो गई बच्चे। इसका क्या हो गया, फोर्थ पोजीशन। जो भी हमारे विद्यार्थी इसमें फोर्थ पोजीशन किए होंगे या फोर्थ लगाए होंगे उन सभी का आंसर क्या है बच्चे, बिल्कुल करेक्ट है, fourth is a correct answer. अभी नेक्स्ट हम बात करते हैं how many Lok Sabha seats in Uttar Pradesh. Uttar Pradesh में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है बच्चे? उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है, अस्सी है। ये सब एकदम जान लो सिंपल से क्वेश्चन है बेटा, ये सारे क्वेश्चन मैं नहीं समझता हूँ कोई टफ है, ये बिल्कुल सही है। आइए एक बार थोड़ी सी बातों को हम चर्चा कर लेते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो। आइए देखें, अगर हम बेटा बात करें, थोड़ा डायग्राम बना के बात करें तो और सिस्टम से आप समझ पाएंगे। जैसे मान लो ये हम थोड़ा डायग्राम बना दे रहे हैं, थोड़ा सा आपको क्लियर रहेगा और जेन्युइन चीज़ें लगेंगी। मान लो कुछ इस तरह से आ, उत्तर प्रदेश है बच्चे। अब हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश का जो राजनैतिक ढांचा है, राजनैतिक, राजनैतिक और संवैधानिक, संवैधानिक सीटों की संख्या, सीटों की संख्या पे अगर हम चर्चा करें, जैसे अगर हम बात करते हैं आ, उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में सीटें, उत्तर सीटें, देखो उत्तर प्रदेश में अगर मैं कहूँ बेटा लोकसभा की कितनी सीटें हैं, उत्तर प्रदेश में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं, उत्तर प्रदेश में विधानसभा की कितनी सीटें हैं, उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की कितनी सीटें हैं। तो मित्रों हम इन सभी सीटों पर एक बार जो है अच्छे से चर्चा कर लेते हैं। आइए देखें, उत्तर प्रदेश में लोकसभा 80 सीट, राज्यसभा 31 सीट, विधानसभा 403 प्लस 1 404 सीट, विधान परिषद निन्यानवे प्लस एक बराबर सौ सीट, ऐसे। तो ये सीटों की सारी संख्या है उत्तर प्रदेश में। सो इस तरह से आप लगभग सारी सीटों को बच्चा बता सकते हो। फिलहाल आपसे पूछा क्या गया था, पूछा गया था लोकसभा। सो लोकसभा की सीटें कितनी थी, अस्सी हैं। यहाँ आप देख रहे हो अस्सी है। सो अस्सी इज करेक्ट आंसर। ओके, अब हम बात करते हैं अपना अगला क्वेश्चन। बेटा हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कहता है, हमारा अगला प्रश्न कहता है according to which, according to 2011 census how much of the population of Uttar Pradesh. 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या या उसकी जन आबादी कितनी थी? तो उसकी जो आबादी थी बेटा लगभग 20 करोड़ थी। कितनी आबादी थी? लगभग 20 करोड़। तो 20 करोड़, ये 20 करोड़ के नज़दीक आपको दिख रहा है, इसका जो है यही आंसर हो जाएगा। ठीक है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस लाख दस लाख करोड़ दस करोड़। देखिए देखो 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस थी, जो लगभग बीस करोड़ है। कितनी है? लगभग बीस करोड़ है। ये है लगभग जन यहाँ पे। अच्छा बच्चों, इसी से जुड़ा हुआ एक प्रश्न मैं आपको बता देता हूँ, हो सकता है कभी आपसे पूछे। याद रखिएगा, एक दिवस है ग्यारह जुलाई, इसे कहते हैं जनगणना दिवस या नेशनल पॉपुलेशन डे, राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस। जनसंख्या दिवस, राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस जो है वो कितना है? वो है ग्यारह जुलाई। सो करेक्ट आंसर क्या है बच्चे इसका? ग्यारह जुलाई इज द करेक्ट आंसर. जो भी विद्यार्थी ग्यारह जुलाई को अंकित करते हैं, ग्यारह जुलाई को सही करते हैं, उन सब का आंसर क्या है? बिल्कुल सही है, बिल्कुल गलत सही है। आप ये भी याद कर लें, हो सकता है आपसे कभी यही दिवस ही पूछ लिया जाए, तो अगर दिवस पूछा जाए तो आप दिवस बता सकें। ठीक है, अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। हमारा अगला क्वेश्चन है who is the present governor of Uttar Pradesh. उम्मीद है ये बात आप सब जानते हैं, माननीय श्री आनंदीबेन पटेल। ठीक है, गुजराती महिला है ये, और इसका करेक्ट आंसर क्या है? श्री आनंदीबेन पटेल जी। आइए राज्यपाल के बारे में कुछ बातें हम शॉर्ट में समझें। भारतीय संविधान की बात करें, अगर हम बात करते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, अगर हम बात करते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, तो भारतीय संविधान के भाग संख्या छः एंड आर्टिकल नंबर एक सौ बावन से लेके एक सौ बासठ के बीच में, एक सौ बावन से लेके एक सौ बासठ के बीच में हमें क्या देखना है? हमें ये देखना है कि राज्यपाल के विषय को रखा गया है, राज्यपाल के विषय को रखा गया है। राज्यपाल बनने के लिए जो उम्र है वो 35 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा भारत का नागरिक हो, पागल दिवालिया ना हो, किसी लाभ के पद पर अंकित ना हो और <clears throat> केंद्र सरकार के सहमति और राष्ट्रपति के अनुशंसा पर <clears throat> राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। फिलहाल उत्तर प्रदेश की राज्यपाल श्री आनंदी बेन पटेल, आनंदीबेन पटेल जी हैं। एक बात और याद रखेंगे, एक राज्यपाल को एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाया जा सकता है। एक बात और याद रखेंगे, राज्यपाल हमेशा उसी राज्य का, जिस राज्य का वह मूल निवासी है, उस राज्य का नहीं होना चाहिए या नहीं बनाया जा सकता है। ठीक है, ये प्रमुख बातें हैं जिनको अपने दिमाग में आपको घर करके रख लेनी है। हम अगले प्रश्न पे चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या कहता है मित्रों? हमारा अगला प्रश्न कहता है, in which of the following cities of Uttar Pradesh uh is a Sahkul festival, the festival of the Hindu Muslim unity organised. Uttar Pradesh के निम्नलिखित में किस शहर में हिंदू मुस्लिम की एकता के प्रतीक सहकुल महोत्सव को आयोजित किया जाता है? जैसा कि मैंने बताया, चर्म उद्योग, पेठा नगरी, ताज नगरी, आगरा सिटी। आगरा सिटी में सहकुल नृत्य जो है, सहकुल का एक महोत्सव है, मनाया जाता है। ठीक है, सो क्या इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा? आगरा। आइए देखें, हिंदू एवं मुस्लिम, हिंदू एवं मुस्लिम की एकता का प्रतीक, प्रतीक त्योहार, त्योहार सहकुल, सुलहकुल, माफ कीजिएगा, सुलहकुल, सुलहकुल आगरा में मनाया जाता है। क्या है? सुलहकुल आगरा में मनाया जाता है। सुलह का मतलब ही आर्बिट्रेशन है। सुलहकुल आगरा में मनाया जाता है।
आगरा में मनाया जाता है। सो करेक्ट आंसर क्या है? आगरा इसका करेक्ट उत्तर है। मित्रों इसका जो आगरा है वो क्या है? बिल्कुल करेक्ट है, देयर इज नो मिस्टेक। अब हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which of the following is incorrectly matched. कौन सा सही सुमेलित नहीं है? कौन सा सही सुमेलित नहीं है, मतलब एक गलत है बाकी तीन इसमें सही है। देखिए वाइट म्यूटिनी लॉर्ड रिपन ये सही है, वर्नाकुलर प्रेस लॉर्ड लिटन करेक्ट है, सब्सिडरी अलायंस लॉर्ड वेलिजली सही है, परमानेंट सेटलमेंट कर्जन गलत है, यहाँ नाम होना चाहिए था लॉर्ड, आपने सुना होगा कॉर्नवालिस। अगर लॉर्ड कॉर्नवालिस होते तो ये सही होता, लेकिन लॉर्ड कॉर्नवालिस नहीं है, मतलब ये मामला भैया गलत है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ये, बाकी तीन सही है। तीन क्या है? सही है। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा? डी वाला जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या कहता है? Iron and blood policy was adopted by Shamsuddin Iltutmish, Balban, Alauddin Khilji, Muhammad bin Tughlaq. आइए मित्रों समझें, कभी भी आता है लौह रक्त नीति, तो लौह रक्त नीति के लिए हम हमेशा गयासुद्दीन बलबन को मानेंगे। किसको मानेंगे? गयासुद्दीन बलबन। गयासुद्दीन बलबन का जो समय काल था वो बारह सौ पैंसठ से बारह सौ सत्तासी का समय काल था। ये गुलाम वंश के, गुलाम वंश से जुड़े हुए थे। इन्होंने ही लौह रक्त नीति, लौह रक्त नीति अपनाई, एक पॉइंट। इन्होंने लौह रक्त नीति अपनाई थी, एक पॉइंट। नंबर दो, इन्होंने सिजदा और पाबोस प्रथा चलाई थी, सिजदा और पाबोस प्रथा चलवाई थी, चलवाई थी। नंबर तीन की अगर हम बात करें बेटा, आ, इन्होंने ज़िल्ले लाही, ज़िल्ले इलाही की उपाधि धारण की थी, उपाधि धारण की थी, ज़िल्ले लाही की उपाधि धारण की थी। फिर उसके बाद अगर हम कहें, आ, इन्होंने तुर्काने चहलगामी, तुर्काने चहलगामी व्यवस्था को समाप्त करवा दिया था, व्यवस्था समाप्त करवा दिए थे बेटा, है ना। और आपने पढ़ा होगा दीवाने अर्ज एवं दीवाने बरीद, दीवाने बरीद जैसी व्यवस्थाओं को ये प्रारंभ करने वाले व्यक्ति थे। तो ये इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं। सो फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा, बलबन। जो भी हमारे मित्र बलबन सही आंसर किए होंगे उन सभी का आंसर क्या है, बिल्कुल सही है, there is no mistake. Balban क्या है बच्चे, इसका करेक्ट आंसर है। करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा इसका, बलबन। जो भी बच्चे हमारे बलबन के साथ जा रहे हैं, बलबन किए हैं, उन सभी का आंसर क्या है, बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट है, which of the following plants would would use to the making of the cricket bat? निम्नलिखित में से किस पौधे की लकड़ी का उपयोग क्रिकेट के बल्ले को बनाने में किया जाता है? देखिए, क्रिकेट के बल्ले, क्रिकेट बैट, क्रिकेट बैट किससे बनता है, क्रिकेट के बैट्स किसके बनते हैं? सो, इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, Salix alba, Morus alba, Tectonic grandis, Morus nigra. इसका करेक्ट आंसर है सैलिक्स एल्बा होना चाहिए। क्या आंसर इसका होना चाहिए, सैलिक्स एल्बा। सैलिक्स एल्बा से बनता है क्रिकेट बैट, इसीलिए क्रिकेट बैट में काफ़ी स्ट्रोक होता है। जब आप देखते हो batsman back to back boundary मारते हैं, four six four and six back to back, leg off straight back side, हर साइड। तो एलिक्स एल्बा नाम की नाम का ये कहते हैं प्लांट वुड है जिससे बैट बनता है बच्चे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा जो सेकंड लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का, क्वेश्चन क्या आता है, on which the following ground is high court जज can be impeached. निम्नलिखित में से किस आधार पर उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग लगाया जा सकता है? बिल्कुल सही बात है। देखिए भाई, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर किस तरह से महाभियोग लगाया जा सकता है, आइए सबसे पहले तो इनकी बात हम समझें। हम इसको ऐसे समझेंगे, जब भी बात करते हैं हाई कोर्ट जजेस की, हाई कोर्ट जज की, हाई कोर्ट जज का आर्टिकल होता है 214 से लेके 232, 232। अब हाई कोर्ट के जज पर कभी भी इम्पीचमेंट लगता है, इम्पीचमेंट लगता है माने महाभियोग लगता है, तो दो स्थितियां हो सकती हैं। एक कि वो कोई मिसकंडक्ट करें, मतलब कोई गलत आचरण करते हैं, एक पॉइंट, और वो प्रूफ हो, और अगर उनके अंदर इनकॉम्पिटेंसी है तब, माने अगर उनके अंदर सक्षमता नहीं है, इनकॉम्पिटेंसी, अगर वो असक्षम है तब, असक्षमता हो, अक्षमता हो, असक्षमता हो, ठीक है, और कोई दुर्व्यवहार या सामान्य आप कह सकते हो बुरा आचरण हो, आचरण हो, तो इस प्रकार की परिस्थितियां हो, सो आप इनमें कह सकते हैं both A and B is the correct, माने दोनों सही है, ए और बी क्या है इसमें, दोनों बिल्कुल स्पष्ट हैं, दोनों क्या है बच्चे, इसका सही उत्तर है। अब हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। हमारा नेक्स्ट और लास्ट प्रश्न क्या कहता है, Which water body separate the Maldives from the Minicoy Islands? निम्नलिखित में कौन सा जल निकाय मालदीव और मिनिकॉय को अलग करता है? सो बच्चे मालदीव और मिनिकॉय को अलग करने वाला जो चैनल है आ, उसका नाम है एट डिग्री चैनल। क्या नाम हो जाएगा? Eight degree channel. जो भी हमारे बच्चे एट डिग्री चैनल पे जा रहे हैं उनका बिल्कुल सही है। आइए इसका हम लोग थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देखते हैं। बच्चे देखो, ये आप देख रहे हैं, ये है प्रायद्वीपीय भारत। ये क्या है ऐसे? प्रायद्वीपीय भारत है, ऐसे आप सब जानते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये इस तरह से श्रीलंका का हिस्सा है। यहाँ अगर हम देखें, ये जो आपको हिस्सा दिख रहा है बच्चे ऐसे, इसके बाद में यहाँ कुछ आपको आइलैंड्स टाइप के दिख रहे होंगे ऐसे, और ऐसा कुछ आपको दिखे। तो क्या करना है सारे बच्चे यहाँ समझेंगे। ये है श्रीलंका, ये है भारत। सो श्रीलंका और भारत के बीच में अगर हम कहें यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको क्या दिखता है, यहाँ आपको दिखता है पाक जल डमरू मध्य ऐसे। इसके बाद में आपको यहाँ अगर हम कहें, यहाँ पे 10 डिग्री चैनल है जो अंडमान और निकोबार को आपस में विभाजित करता है ऐसे। इसके बाद में बच्चे अगर मैं बात करूं, ये आप देखते हैं आठ डिग्री चैनल है। आठ डिग्री चैनल से क्या होता है बच्चे, मालदीव, ये आप देख रहे हैं मालदीव, ये हिस्सा पड़ता है मिनिकॉय, मिनिकॉय बढ़ता है। ये हिस्सा पड़ता है लक्षद्वीप, ये हिस्सा पड़ता है केन्नूर द्वीप। तो केन्नूर द्वीप और लक्षद्वीप ये आपस में बढ़ते हैं ग्यारह डिग्री चैनल से ये। इसके बाद में अगर मैं कहूँ लक्षद्वीप और मिनिकॉय ये बढ़ते हैं आपस में नौ डिग्री चैनल से ऐसे। अब चूंकि अभी जो प्रश्न पूछा गया था, क्वेश्चन पूछा गया था मित्रों, सो वो क्वेश्चन था हमारा आठ डिग्री चैनल। सो आठ डिग्री चैनल के लिए जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ये। मुझे उम्मीद है आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा, सारी बातें आपको समझ में आई हैं, चीज़ें एकदम स्पष्ट थी, क्लियर थी। मैंने जहां तक प्रयास किया पूरा आपको समझाने का प्रयास किया, चीज़ें एकदम स्पष्ट हैं। सो प्यारे मित्रों, आज का सेशन मैं यहीं पे समाप्त करता हूं और अगले सेशन में फिर से मैं आपका स्वागत करूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद and thank you very much.